पहला क्वेश्चन है, चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है? चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा हांगहो नदी या उसे पीली नदी के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध का जन्म कब कब हुआ था? महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में और इनका मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था, जो कि अस्सी वर्ष के अवस्था में इनका मृत्यु हुआ था। तीसरा क्वेश्चन है, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बिहार का शोक कोसी नदी को कहा जाता है। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौथा है, बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है पांचवा नंबर, मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा असम में।